Hello students, welcome to my YouTube channel, this is our 13th video lecture, in this video lecture we have told that how to use lock table and anti-lock table, so watch this video lecture carefully, so let's start Today we are starting exercise 2.4, and this is our 13th video lecture, in which we will see how to use lock table and anti-lock table, so we will learn how to use lock table and how to use lock table and how to use lock table, so let's start, let's start, exercise 2.4, so let's take a basic example, we will learn how to use lock table and how to use lock table, so we will learn how to use lock table and how to use lock table, so let's start, करते हैं, तो बच्चों यहां पर हमारे पास एक lock table मौजूद है, जिसमें 10 से एक कालम दिया है, जिसमें 10 से और 99 तक नंबर दिये हुए हैं, और बाकी यहां पर 9 कालम दिये हुए है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो टोटल यहां पर 10 कालम है, और यहां पर 9 कालम, main difference की दिये हैं, यहां से हम value find करेंगे, और इसमें main difference, देखेंगे, तो यहां पर हमने एक question लिया है, तो यहां पर question लिया है, log 645 की value कैसे find करेंगे, तो हम यहां पर क्या करेंगे, यहां पर देखते हैं, तो log 645, तो हमें क्या करतना होता है, जब हम log table लेखते हैं, तो हमने पिछले वीडियो लक्शर में हमने पढ़ाथा जब number उन से छोटा हो तब हम क्या करते हैं तो यहाँ पर characteristic यानि की put on find करने के लिए हम use करते हैं आप माल लेते हैं जैसे कोई number छोटा है हमने आपको बताया था जैसे decimal 009 यह number 1 से छोटा है तो हमें यहाँ पर क्या करेंगे minus sign लगाएंगे bracket, total number of zeros, total number of zeros, after decimal, और क्या करेंगे plus 1 यह हमने बताया था जब number 0 से छोटा हो तब यह condition है और जब number 0 से बढ़ा हो sorry, जब number 1 से बढ़ा हो तब हम क्या करते थे, character इस्टिक निकालने के लिए, पूढांस निकालने के लिए तब हम यहाँ पर करते थे, total number of digits, total number of digits, before decimal, बहुत ही basic formula है, हमें इनको याद रखना है, total number of digits, before decimal, minus 1 लेते हैं, कोई number जिसे 1 से बढ़ा क्या हो सकता है, 119.60 यह number 1 से बढ़ा है, तो यहाँ पर total number of digits यह हैं, 3, 3-1 तो यहाँ से हो जाएगा, characteristic है, अगर हम find करते हैं से हो जाएगा, characteristic 2, तो यहाँ पर यह दो basic condition है, जो हमें follow करने ही, lock table देखने से पहले, तो चलिए, अब हम 600, lock 645 की value कैसे find करेंगे, इनके बारे में हम discuss करते हैं, तो यहाँ पर हम lock 645 की value find करने से पहले हम, सबसे पहले हम इसमें क्या find करेंगे, characteristic, characteristic क्या है, यह number 1 से बड़ा है, तो यहाँ पर हम second condition apply करेंगे, यह वाली condition, तो यहाँ पर characteristic find करने के लिए हम क्या करेंगे, total number of digits, total number of digits before decimal, decimal के पहले, यहाँ पर कोई भी decimal नहीं है, माल लेते हैं, 0-0 है, इतना माल लिया, तो यहाँ पर 3 digits हैं, कितने हैं, 3, लिख लिया 3, minus 1, minus 1 हो गया, तो यहाँ पर characteristic find होके आगे 2, यानि कि जो हम value देखेंगे, log table में, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, 2 point, इतना लिख लेंगे, 2 point, ठीक है, इतना लिख लेंगे, अब हम 645 की value find करेंगे कैसे, तो यहाँ पर देखते हैं, 645 लिखा है, यानि कि 645, तो 64 पर हम value find करेंगे 64, तो यहाँ पर आप देख पा रहे है, 64 कहाँ पर दिया हुआ है, तो यह 64 यहाँ पर दिया है, यह 64 है, 64, और कुछन में दिया था 645, 64 की value 5, यह column number 5 में देखेंग 4, यह value दिख रहे है, kolom 5 के नीचे, और 64 के सामने दिया है, 645 तो यहाँ पर 64 के सामने 5 देखेंगे तो यहाँ पर निखल गया है, 8arms96, तो यहाँ पर हम 8096 value लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, 8096, हमने यहाँ पर mean difference, जो हमारा mean difference वाले कालन दिया है, main difference इसको हमने करेंगे जब 4 digit होते हैं जब नंबर में 4 digit होते हैं तो हम इंडिफरेंस को भी यूज करते हैं यहां पर 3 digit है तो हमने 64 के सामने 5th कालम में value देखी तो यहां पर हमें find हो गया गई 8096 तो यहां पर हमारा स्वारी यहां जो value find होगी log 645 के value यहां निकल के आ गई 2.8096 अब हमें एक दूसरे एक्जामपल लेते हैं अगले एक्जामपल हमने लिया है log 9814 तो हम यहां पर क्या करेंगे यहां पर digit दिया है स्वारी नंबर दिया है 9814 तो सबसे पहले मियाज से हम करेंगे तो यह नंबर बन से बड़ा है मियाज पर कौन सी कंडिशन अपलाई करेंगे कंडिशन नंबर टू टोटल नंबर आप डिजिट स्वी फूर डेसिमल डेसिमल के पहले आपर कितने डिजिट है है 1 2 3 4 4 डिजिट है माइस हों तो हम पर करेक्टरिस्टिक निकल गया गया थि यानी कि जो हमारा आंसर होगा है लाग 9814 का वो क्या होगा 3.3 पॉइंट करके होगा तो हम यहाँ पर क्या करेंगे 3.98 के सामने कालम नमर 1 में value देखेंगे तो चलिए देखते हैं तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे 98 के सामने तो यहाँ पर नॉम में तो यहाँ पर यहाँ पर नॉम नॉम 0 यह पर यहाँ पर वैलु दी है 9GM17 हमने लिख लिया 9917 और 98 के सामने में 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 डिफिरेंस कोलम नक्ष ओर में देखेंगे कालम के सामने चाह स्व geographic remains अच्छ इब आफ़रेंस लिए जो दो एडा है такая अपर लॉफ यहांपर नाइड tapi ऩरला जाये हैंि 3.9999 अब हम एक्जाम्पल नंबर 3 देखते हैं यहां पर अगला एक्जाम्पल हमने लिया है लॉग 7404 तो यहां पर हम इसकी वेल्यू फाइंड करने के लिए सबसे पहले हम क्या कराएंगे करेक्टरिस्टिक निकाल लेते हैं तो करेक्टरिस्टिक लाग 7404 अगर हम लाग टेबल में देखेंगे तो सबसे पहले हमें find करना होता है characteristic यह हमें धान रगना चाहिए characteristic find करने का formula होता है यह number one से बड़ा होता तो यहाँ पर total number of digits total number of digits before decimal before decimal decimal के पहले कितनी digit है यहाँ पर four digit है four लिए minus formula के according हो गया तो यहाँ पर character रिष्ट्र आने की 774-0 कालम में 0 की value देखेंगे देखते हैं तो यहाँ पर हम 74 के सामने column number zero में 74 के सामने column number 0 में देख है है तो यहाँ पर value निकल के हैं रही 8692 तो हम इसको लिख लेते हैं तो यहाँ पर हमने लिखा लिए 8692 अब हम क्या करेंगे 74 के सामने देखेंगे मीन डिफ्रेंस में कालम नंबर 4 में तो यहाँ पर हम 74 के सामने मीन डिफ्रेंस में कालम नंबर 4 में देख पा रहे हैं यहाँ पर value दी है 2 तो हम अब हम क्या करेंगे 2 को add कर देंगे तो यहाँ पर हमने add गया तो आगया answer 8694 तो यह हमारा log table देखने के बाद हमें इतना हमने इतना find किया तो हमें आपर लिख सकते हैं 3.8694 तो यहाँ पर हमें जो log 7404 की value जो में find करनी थी वो find होके आई यह 3.8694 तो हमें आपर important यह है कि जब हम log table में देखते हैं तो हम सबसे पहले क्या character history लिख लेते है character history लिख लेंगे फिर हम log table देखेंगे main column में देखेंगे फिर mean difference में देखेंगे तो जब 4 digit होते हैं तो हम mean difference में देखते हैं और जब 3 digit होते हैं तो में mean difference की ज़रूरत नहीं पढ़ती है तो यहाँ पर आप लोगों ने देख आप लोग समझभा हैंगे कि log table कैसे यूज कर करते हैं यहाँ पर हम characteristic निकालते हैं लॉक टेबल में हम characteristic find करते हैं लेकिन लेकिन anti-lock table यूज करेंगे तो वहाँ पर क्या होगा number में हमें characteristic पहले से दिया होगा पहले से दिया होगा given होगा पहले से और हम उसमें क्या करेंगे characteristic दिया होगा और हम उससे find करेंगे कि हम decimal को कह और बढ़ते हैं और वहीं आप anti-lock table भी देखना सीख पाएंगे तो exercise 2.4 में question number 1 से 16 तक simplification के question है multiply है और divide भी है तो हम इन type के question को solve करेंगे simplification type के question solve करेंगे तो यहाँ पर हम सबसे पहले हम इसको solve करेंगे तो यहाँ पर हम step by step solve करेंगे और थोड़ी language भी लिखेंगे let x is equal to हमने इसको x माल लिया 6.45 into 981.4 ठीक है इतना लिख लिए अब हम क्या करेंगे take log of both sides हमने दोनों तरफ क्या किया log ले लिया तो हो जाएगा log x is equal to log 6.45 into 981.4 इतना कर लिया और अब हम यहाँ पर product formula से इन दोनों को break करेंगे तो हो जाएगा log 6.45 plus log 981.4 इतना कर लिया अब हम क्या करेंगे यहाँ से decimal को हटा के upon में one और zero double zero इस type से लिखेंगे तो हो जाएगा log 645 upon 100 plus log 9814 upon 10 इतना हो गया यहाँ पर हम देखवा रहे हैं जैसे यहाँ पर decimal है और यहाँ पर two digits है ने decimal के बाद तो यहाँ पर हमने टो ड़िजिल लगा लिये यहाँ पर decimal के बाद one डीजिल है तो यहाँ एक 0 लगा लिया यहाँ पर 2 0 लगा लिये तो अब हम यहाँ पर question true apply करेंगे तो हो जाएगा log 645 minus log 100 plus log 9814 minus log 10 इतना कर लिया अब हम क्या करेंगे log 645 plus log 9814 लिग लिया और हम इसको क्या लिख सकते हैं 10 to power 2 और इसको लिख सकते हैं 2 log 10 तो यहाँ से हो जाएगा minus 2 log 10 और यह minus log 10 तो यह total हो गया minus 3 log 10 log 10 की value हमें मालूम है 1 होती है तो हम क्या लिख सकते हैं minus 3 into 1 minus 3 इसको हम इतना लिख सकते हैं तो यहां से हो जाएगा 2 1 3 3 into 1 minus 3 तो इतना हो गया अब हम क्या करेंगे यहां से log table देखेंगे और यहां पर भी log table देखेंगे सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं यह characteristic होता है इसको हम find कर लेते हैं तो यहां पर यह नंबर 1 से बड़ा दिया है तो हम formula के according यूज करेंगे characteristic find करने के लिए condition number 2 को तो condition number 2 को हमने वीडियो के starting में बताया था total number of digits before decimal कितना दिया है 1 2 3 3 minus 1 तो हो जाएगा यहां पर characteristic 2 तो यहां पर जो हमारा log table देखने के बाद जो हमारी value find होगी वो two point के रूप में find होगी अब हम log 90814 में क्या करते हैं characteristic find करेंगे तो यहां पर total number of digits before decimal दिये हैं 4 1 2 3 4 4 minus 1 is equal to होता है 3 तो यहां पर जो हमारा answer होगा वो 3 point के रूप में start होगा minus 3 हमने यहां पर यह space छोण रखा है जिससे के हम log table देखेंगे और यहां पर हम log table देखने के बाद यहां पर हम value put up करेंगे तो हम क्या करेंगे 64 के सामने column number 5 में value देखेंगे तो यहां पर value हम देखते हैं 64 के सामने column number 5 यह 64 दिया है और column number 5 दिया है यह यहां पर value दिया है 8,096 तो हम value लिख लेते हैं 8,096 तो हो गया 8,096 यहां पर कोई भी fourth number fourth digit नहीं दिया है तो हम mean difference नहीं देखेंगे कोई भी जरूरत नहीं है अब हम यहां पर क्या देखते हैं log 9,800 14 में 98 के सामने column number 1 में हम value देखते हैं तो यह 98 है और 98 के सामने column number 1 में value दिया है 9,917 तो हम 9,917 को value पूट करेंगे तो बच्चों हमने यहां पर value लिख ली है और हमने यहां पर value इसने नहीं लिखी क्योंकि यहां पर fourth digit दिया है जिससे की हम यहां पर mean difference में 98 के सामने 4th column में 4 sorry mean difference के 4th column में value देखेंगे तो यहां पर value जो निकल के सामने आएगी उसको हम यहां पर add करेंगे तो हम देखते है mean difference में फॉर्थ कालम में 98 के सामने कौन सी वेलू दिये हैं तो यहां पर हम देख पार है 98 के सामने फॉर्थ कालम में में डिफरेंस के फॉर्थ कालम में वेलू दिये हैं 4, sorry 2, 2 वेलू दिये हैं तो हम 2 को एड कर देंगे तो यहाँ पर जो हम 2 को add करेंगे तो हो जाएगा 9 था हो जो 999 तो यहाँ पर हो जाएगा 3.9919 अब हम क्या करेंगे यह दोनों value positive हैं इनको add कर लेंगे तो यहाँ पर value निकल के आगे 6.8015-3 अब हम subtract करेंगे तो हो जाएगा 3.8015 तो अभी तक हमने क्या find कि log x हमने माल लिया था दोनों तरफ लाग लिया था तो हो गया था log x is equal to और हमने solve करने के बाद हमने find कि 3.8015 अब हम क्या करेंगे taking int log of both sides इंटी लाग लेंगे तो क्या हो जाएगा इंटी लाग और लाग आप ऐसे समझ लीजी लाग is equal to होता है 1 upon इंटी लाग कि इतना समझ लीजी जब हम इंटी लाग लेंगे तो यहाँ पर बच जाएगा only x और यहाँ पर हो जाएगा इंटी लाग 3.8015 इतना हो गया जब हम लाग टेबल देखते थे तो हम क्या करते थे characteristic find करते थे लेकिन इसमें क्या होगा characteristic दिया है और हम क्या करेंगे number of digits before decimal find करेंगे माल लेते हैं y-7 यह number यहाँ पर characteristic positive है तो हमें पता चल रहा है कि जो हमारा number होगा वो 1 से बढ़ा होगा तो यहाँ से y की value find करेंगे तो 4 तो हमें यहाँ से y equal to 4 क्या पता चला कि y equal 4 में हम यह पता कर पाए कि जो decimal होगा वो 4 digit के बाद होगा अब हम anti-lock देखते हैं value तो बच्चों यह हमारे पास anti-lock table दी है exercise के just आगे हमारे पास lock table और anti-lock table दी है और हम 0.80 के सामने 0.80 के सामने column number one में value देखते हैं तो यहाँ पर 0.80 के सामने column number one में value हम देख पा रहे है 6 3 2 4 तो 6 3 2 4 value लिख लेते हैं 6 3 2 4 80 के सामने column number 1 में हमने value देखने लिए और आप हम mean difference में जाएंगे और 80 के सामने column number 5 में value देखते हैं कितनी दिया है तो यह 80 दिया हुआ है और mean difference में column number 5 के नीचे value दिया है save in it तो आप हम क्या करेंगे save in को इसमें add कर देंगे तो यहां पर हम save in को add करेंगे तो हो जाएगा 6 3 3 1 तो यहां पर हो जाएगा 6 3 3 1 और 3 से हमने क्या find किया था कि जो decimal लगेगा वह 4 डिजिट के बाद तो यहां से 4 डिजिट करेंगे 1, 2, 3, 4, यहां आप decimal लगाएंगे और यहां से हो जाएगा 0, तो यहां से x की value find होके आ गई, x is equal to 6,331.0, तो जो हमारी multiply थी, वो log और anti-lock table use करने के बाद हमें जो answer find हुआ वो इतना हो गया, अब हम question number 2 देखते हैं, बाच्चों question number 2 दिया है, 0.00445 into 43.46, हमें इसकी value find करने, log और anti-lock table की साहता से, तो यहां पर हम क्या करेंगे, let x is equal to 0.00445 into 43.46, अब हम क्या करेंगे, take log off both sides, यह जो हम बीच बीच में इंट्रेक्शन लिखते हैं, यह बहुत ही important होते हैं, और अब हम क्या करेंगे, log x is equal to, log bracket 0.00445 into 43.46, इतना हो गया, अब हम क्या करेंगे, यहां पर यह जो point दिया है, decimal दिया है, इसको हटाकर हम अपान में 0, बढ़ाएंगे तो हो जाएगा, 445 upon 10 to power, 1, 2, 3, 4, 5, 5, डिजिट के पहले लगाते हैं, असे हो जाएगा, 10 to power 5 into 43.46, असे point को हटाएंगे तो हो जाएगा, 10 to power 2, यहां पर 2 डिजिट दिया हैं, तो 10 to power 2 हो जाएगा, अब हम क्या करेंगे, log 445 into 4346 upon, इनको add कर लेंगे, तो हो जाएगा 10 to power 7, इतना हो गया, आप देखते हैं क्या करेंगे, अब यहां पर यह जो power दिया है, 10 to power 7, इसको हम उपर multiply में लिख लेंगे, 10 to power minus 7, इसको हम इतना लिख सकते हैं, और अब आप देख पार हैं, यह दोनों sign negative हैं, यानि कि यह तीनों term product में हैं, तो यहां पर product rule apply करेंगे, तो यहां पर हो जाएगा, log 445 plus log 4346 plus log 10 to power minus 7, इतना कर लिया, अब हम क्या करेंगे, यह जो 10 to power minus 7 दिया, हम इसको सबसे पहले solve कर लेते हैं, तो solve करेंगे, तो यहां पर log 10 की value हमें मालूम है होती है, कितनी 1, और यहां से हम power दिख से minus 7 को आगे लिख लेंगे, तो हो जागा, minus 7 into 1, log 10 की value 1 into 1, यानि यह minus 7 ही बच जाएगा, अब हम यहां पर log table देखेंगे, तो हमने आपको बताया था, log table देखने से पहले हम, एक main काम जो important होता है, वो होता, character history निकाल के सबसे पहले लिख लेते हैं, तो यहां पर हो जागा, 1, 2, 3, 3 digit दिये हैं, यहां पर, तो यहां से, नंबर बड़ा है, और यहां से character history जो हम find करेंगे, तो 3 minus हो यानि यानि 2 point हो जाएगा, और कुछ value find होगी, जो हम log table की साथा से लिखेंगे, यहां पर 4 digit दिये हैं, तो यहां पर characteristic हो जाएगा, 3 point, और कुछ value find करेंगे, जो हम log table की साथा से minus 7, और अब हम क्या करेंगे, 445 की value log table से हम find करेंगे, तो अब हम देखते हैं, 44 के सामने column number 5 में value दी है, column number 5 में value दी है, 6474, sorry, 44 के सामने column number 5 में value देखनी है, तो यहां पर value दी है, 6484, 6484 को हम लिख लेते हैं, तो यहां पर हो जाएगा, 2 point, 6484, यहां पर कोई भी 4th digit नहीं दिया है, तो हम mean difference में नहीं देखेंगे, अब हम क्या करेंगे, इसमें 43, column 43 में, column 4 के सामने 43 की value देखते हैं, तो 43 के सामने column number 4 में क्या दिया है, तो 43, column number 4, 43 में, column number 4 के सामने value दिया है, 6,375, हम इसको लिख लेते हैं, और हम फिर mean difference देखते हैं, तो यहाँ पर लिख लेते हैं, 6,375, यतना हो गया, अब हम 43, mean difference में, column number 6 की value, find नहीं करेंगे, 43 के सामने column number 6 की value, क्या है देखते हैं, तो यहाँ पर 43, column number 6 की नीचे value दिया है, mean difference में, column number 6 की नीचे value दिया है, 43 के सामने 6, तो अब हम 6 add कर देंगे, तो हमने add करने के बाद find किया, 6,381 हमने लिख लिया, और यह दोनों value पाश्टिव हैं, इनको add करेंगे, तो यहाँ पर हमने find करके लिख लिख लिया, 6.2865, minus 7, minus 7 है, अब हम यहाँ से minus 7 value बड़ी है, तो हम यहाँ से subtract करेंगे, तो यहाँ पर हमने find किया, minus 0.7135, अब हम यहाँ पर देख पा रहे हैं, यह minus sign दिया है, अब हम क्या करेंगे, इसके बाद बहुत ही मातपूर समझने वाली बात यह है कि, यह value negative है, यह value negative है, यानि कि जो decimal के बाद जो digit या जो number लिखा होता है, वो होता है appearance, मैंटी सा हमने आपको बताया था appearance, और हमने आपको यह भी बताया था, जो appearance होता है, वो हमेशा positive होता है, तो अब हम क्या करेंगे, इसको positive बनाएंगे कैसे, minus 1 plus 1 करके, और यह value minus की तो हमने लिख सकते हैं, 0.7135, इतना कर लिया, तो यहाँ पर हमने क्या किया, appearance को positive बनाया, इन दोनों को add किया, तो यहाँ से हो गया, minus 1 plus 0.2865, और हमने बताया था, यह जो appearance है, minus का हम इसको क्या लिख सकते हैं, 1 के उपर bar 0.2865, तो हम इसका क्या मतलब समझभा रहे हैं, यह जो appearance दिया है, यह negative है, और यह जो है, appearance यह है, positive, और हमने आपको बताया था, जो appearance होना चाहिए, वो हम इसका positive ही होना चाहिए, तो यहाँ पर हमने appearance find गिया, minus 1, minus 1 appearance find करने का क्या मतलब है, जो number रहा होगा, वो 1 से छोटा रहा गा, तो हम condition apply करेंगे, minus 1, minus 1, sorry, minus bracket, total number आप 0, after decimal, after decimal माल लेते हैं, 1, sorry, y, y plus 1, अब हम क्या करेंगे, minus minus, cut कर देंगे, और y equal to, 1 minus 1 equal to 0, यानि कि decimal के बाद 0, digit होने चाहिए, 0 का मतलब यह भी digit नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पर कोई ना कोई number ही start हुआ होगा, अब हम यहाँ पर 0.28 के सामने, intilog table में 6 की value, 6 column की value, 28 के सामने find करेंगे, तो यहाँ पर 0.28 के सामने column number 6 में value हम देख पा रहे हैं, 1932, 1932 है, तो अब हम इसको लिख लेते हैं, 1932 को, हमने यहाँ पर लिख लिया, 1932, और अब हम क्या करेंगे, 0.28 के सामने, main difference में column number 5 की value देखेंगे, 0.28 के सामने, तो यहाँ पर 0.28, column number 5.28 के सामने column number main difference में 5 की नीचे value दिया है, यहाँ पर 2, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, 2 को add कर देंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा, 1934, तो यहाँ पर हो गया, 1934, और हमने क्या कहा था, कि जो decimal के बाद एक भी 0 नहीं होने चाहिए, तो हम यहाँ पर decimal लगा देंगे, जो यह हमारा answer हो गया, यह हमारा answer हो गया, और एक चीज़ बता देते हैं, जो हमने आपर log, x हमने find किया था, और मैं आपर anti-log लेने के बाद यह हो गया, x is equal to 0.1934, यह हमारा answer हो गया, तो बच्चों अगला question number 3 देखते हैं, question number 3 दिया है, 0.7404 divided 0.4071, तो हम इसको कैसे साल करेंगे, तो सबसे पहले कर लेते हैं, क्या let x is equal to 0.7404 divided 0.4071, अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करते हैं, take log of, both sides, दोनों तरफ log ले लेते हैं, तो हो जाएगा, log x is equal to log 0.7404 divided 0.4071, इतना हो गया, अब हम यहाँ पर constant rule apply करेंगे, तो हो जाएगा, log 0.7404 minus log 0.4071, इतना हो गया, अब हम क्या करेंगे, decimal को हटाएंगे, और क्या करेंगे, 7404 लेख सकते हैं, upon 10 to power 4 minus log 0, sorry, 4071 upon 10 to power 4, इतना कर लिया, अब हम क्या करेंगे, log 7404, यहाँ से constant rule apply करेंगे, तो हो जाएगा, log 10 to power 4 minus log 4071 minus log 10 to power 4, यतना कर लिया, अब हम क्या करेंगे, power rule से 4 को आगे लियाएंगे, और log 10 की value put करेंगे, तो बच्चों यहाँ पर ध्यान देने वाली यह बात है, कि, यहाँ पर हम क्या करेंगे, माइनस 4 into 1 हो जाएगा, माइनस 4, अब हम यहाँ पर bracket open करेंगे, तो यह value minus के, और यह minus minus हो जाएगा, प्लस, यह धान देने वाली बात है, तो यहाँ पर हो जाएगी, माइनस स्वारी हो जाएगा, माइनस माइनस, प्लस, 4, प्लस, 4, लॉक्ट अगे लिए 1, तो हम यहाँ पर इन दोनों को कट कर सकते हैं, तो हो जाएगा, लॉग 7404, प्लस, स्वारी, माइनस, लॉग 4071, इतना कर लिया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर करेंगे, तो यहाँ पर नंबर 4 से बड़ा है, स्वारी, नंबर 1 से बड़ा है, तो यहाँ पर कितने डिजिट हैं, 1, 2, 3, 4, 4, माइनस 1, 3, जो आंसर होगा, लॉग टेबल देखने के बाद वो 3 पॉइंट से स्टार्ट होगा, माइनस इसमें 4 डिजिट हो, यह भी 3 पॉइंट से स्टार्ट होगा, अब हम क्या करेंगे, 74 के सामने, 74 के सामने, कालम 0 में 0 की वैलू देखेंगे, देखते हैं, तो यह हमारे पास लॉग टेबल है, तो 74 के सामने, कालम नमबर 0 में वैलू दिए है, 8,692, तो यहाँ पर लिख लेंगे, 8,692 लिख लिया, 8,692, और अब हम 74 के सामने, मीन डिफरेंस में कालम नमर 4 में वैलू देखेंगे, तो यहाँ पर 74 के सामने, मीन डिफरेंस में कालम 4 में वैलू दिए है, 2, तो हम 2 को एड़ कर देंगे, तो यहाँ पर जब हम 2 को एड़ करेंगे, तो हो जाएगा, 8,694, तो लिख लेंगे, 8,694, और अब हम क्या 40 के सामने column 7 में 7 की value 40 के सामने देखते हैं कितनी है तो column 40 के सामने column number 7 column number 7 में हम देखते हैं value कितनी है 6096 हम लिख लेते है 6096 इसके बाद 40 के सामने mean difference 1 में देखते हैं value कितनी दिया है तो यह 40 दिया है और mean difference 1 में value दिया है 1 तो हम इसको add कर लेंगे तो यहाँ पर 1 add किया तो हो जाएगा 6097 यहाँ पर हमने लिख लिया 6097 यह value positive है यह value negative हो जबकि यह बड़ी है तो हम यहाँ पर subtract टरेंगे तो हो जाएगा तो यहाँ पर value आ गई positive की 0.2597 अब हम यहाँ पर क्या देख पार है यह अप ओड़ांस positive हो जो की होना चाहिए तो हमने यहाँ पर find के log x is equal to इतना अब हम क्या करेंगे टेक इंटी लॉग आफ बोथ साइड्स तो हम इंटी लाग लेंगे तो हो जागा x is equal to इंटी लॉग इंटी लॉग 0.2597 इतना हो गया अब हम क्या करेंगे तो बच्चों हम लाग टेबल में हम क्या करते थे लाग टेबल में हम करेक्टरिस्टिक find करके लिखते थे लेकिन जब हम इंटी लाग टेबल लेखते हैं तो हमें यहाँ पर करेक्टरिस्टिक पहले से दिया रहता है जो कि यह 0 जिरू दिया है जब negative करेक्टरिस्टिक होत लेते हैं y-1 तो यहां से टोटल नमबर डिजिट सा गया वंतियाने कि हम यहां से यह फाइंड कर बाएंगे कि जो डेसिमल लगेगा वह वन वह वन डिजिट के बाद लगेगा तो अब हम क्या करेंगे 25.25 के सामने कालम नमबर 9 में वैल्यू देखेंगे एंटी लाग टेबल में 0.25 के सामने 7 कालम में वैल्यू देखते हैं कितनी दी है तो अब हम में डिफ्रेंस में 0.25 के बाद वैल्यू देखते हैं में डिफ्रेंस में कालम नमबर 7 में वैल्यू दी है यहां पर 3 तो अब हम 3 वैल्यू को एड़ कर देंगे तो यहां पर जब हम 3 एड़ कर देंग तो यह हमारा answer हो गया, तो बच्चों इस वीडियो लेक्ष्र में इतना ही, और इस वीडियो लेक्ष्र में हमने question number one, question number two और question number three, three question करा दी है, exercise, two point four में बस क्या है, calculation type के question है, और इसके पहले हम chapter one, theory of indices, theory of indices, जितने भी chapter, sorry, जितने भी इस chapter में जितने भी exercise है, सभी को हमने करा दिया है, एक के question को कराया है, और सभी type के rule और laws को पढ़ाया है, यदि आपने इन वीडियो लेक्ष्र को नहीं देखा, या इस chapter कभी आपको समझना है, तो description box में link और playlist की link भी दी हुई होगी, आप वहां से पूरी वीडियो लेक्ष्र को देख सकते हैं, और इस वीडियो लेक्ष्र में हमने क्या सिखा log table हम कैसे देखते हैं, यह हमने सिखा log table देखने से पहले हम क्या करते थे, dow टेबल देखने से वहले हम क्या करते थे करेक्टरिस्टिक फाइंड करके लिखते थे करेक्टरिस्टिक फाइंड करके लिखते थे और इंटिलाग टेबल में हम क्या करते थे करेक्टरिस्टिक दिया रहता था करेक्टरिस्टिक गिवन रहता था और क्या हम करते थे कि डेसिम की प्लेस वेल्यू देखते हैं कि हम किस प्लेस पर डेसिमल को रखेंगे तो हमारे इस यूटूब चैनल को अपने फ्रेंड के साथ ज्यादा से ज्यादा से एर कीजिए वीडियो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले कमेंट वाक्स में कोई भी क्वेरी हो कोई के भी कुशन समझे में ना आया हो तो कमेंट सक्षन में पूछ सकते हैं थैंक यू